मनारा फैंस भड़क चुके हैं मुनावर फारुखी के उपर अब मनारा के फैंस जो है काफे जदा उदास भी थे कि भाई मनारा जो है काफे जदा उदास है हाटकोर फैंस रहते हैं न यार वो मतलब कि अपने फीवरेट केंटेस्टिन के साथ हसते हैं अपने favorite contestant के साथ रोते हैं उनका ये हक बनता है और उनको अगर किसी चीज से hurt हो जाए तो उनको बोलने का भी हक बनता है जैसे कि मुनावर फारुखी मुनावर फारुखी का एक प्रोमो सामने आए जहां पर मुनावर ने मनारा के बारे में ये बात बोली और comedy कर दी कि भई मेरे पास आई थी बातरुम में और पूछी कि क्या लिखा है तो मैंने बोला कि game से related कुछ नहीं आगे जाने के लिए तो जाँ यहां से तो ये बात जो है बहुत ही जदा बुरी लग गई fans को जहां पर मुनावर के काफे सारे fans जो है समझाने के भी कोशिश कर रहे है और बोल रहे हैं कि यार वो तो comedy थी आप लोग इतना जदा क्यों चड़चड़ के बोल रहे हो और कुछ fans ऐसे हैं जो कि बहुत ही hurt हो चुके हैं तो hurt हो चुके हैं तो जब वो समझ नहीं रहे तो काफे सारे ऐसे fans भी है जो कि ये भी बात बोल रहे हैं कि इसने तो comedy उसमें बोला है और मूँ पे बोला है मनारा कितनी सारी बाते पीट पीछे करती थी चल अब नहीं कर रही पर करती थी तो अगर मनारा के जो fans है वो अब चाहते हैं कि अब टोंड मारती है उसने हसी हसी में उसको मौका मिला तो उसने टोंड मारी है तो मनारा को अब इसके पीछे नहीं रहना चाहिए तो मुनावर के भी fans का कहना ये है कि हाँ नहीं रहना चाहिए अगर इतना ही ज़धा hurt हुआ है तुम लोगों को तो फिर ठीक है मनारा को भी hurt होना चाहिए तो मनारा को उसके पीछे नहीं रहना चाहिए पर guys मैं आप लोगों को यह चीज बता दू कि वो एक comedy show था ठीक है यह बाते तो hurt करने वाली है जो कि मेंने पहले ही आप लोगों को उसी वक्त में ने पूछा था कि पता नहीं मनारा इस चीज़ को कैसे लेगी पर मनारा ने इसको बहुत ही पॉजिटिव वे में लिया है कोई उसको हर्ट नहीं हुआ कुछ नहीं अभी तक तो यही चीज़ दिख रही है पर अगर मनारा जैसी है मुझे ऐसा लगता है कि हाँ वो हर्ट हो सकती है पर आपका कहना क्या है मुझे जरूर बताइए पर मनारा फैंस तो काफे ज़दा हर्ट है इसी के साथ मैं लेती हूं जाज़त नमस्कार